आप सभी दर्शकों का स्वाकत है आपके अपने न्यूज चैनल असंद रचल हर्याना में लाइव तस्वीर देख सकते हैं उससे पहले बताऊँगा कि बहुत बड़ा मैटर है पूरे शहर के लिए पूरे असंद के लिए तो मैं यह चाहूँगा कि उससे पहले आप ज्याद जहां मेरे हाथ में यह बहुत बड़ा खुलासा करने वाले हैं मैंने जो लिखा है कि क्या असंद के साथ धोका हुआ है या फिर चेर्मेन के खिलाफ बहुत बड़ा सड़ेंतर रच्चा जाएगा शबत समारों से पहले एक बड़ा खुलासा होता है लोगों को मॉबाइल पर चेर्मेन की डिगरियां और किस परकार की जो बाते हैं वो बनाई जाती हैं तो विनम्मर निमेदन यह रहेगा कि जादा जादा आप इन तस्विरों को शेर कीजिएगा और बने रहेगा असंध हलचल हर्याणा के साथ शेर जरूर करें बार बार फिर यह कुंगा कि शेर उसके बात जो हैं अगली कारवाई जो है शुरू करेंगे और सबसे बातशीत करेंगे कि क्या खास है क्या होने वाला है क्या हो सकता है लाई तस्विरों को जादा जादा शेर करें डिस्पले पर अपना जो आया हुआ है लिखा हुआ हमने वो लिखा हुआ है कि क्या समारों है उससे पहले बहुत बड़ा एक खुलासा जी हां जो बहुत बड़ा खुलासा जो है होने वाला है तो आप बने रहें और जुड़े रहें इन तस्वीरों को आप ज्यादा से ज्यादा शेयर भी करें फिर नंबर निवेदन बार बार आपसे कि तस्वीरों को एक बा हैं और बने रहे हैं हमारे साथ बात्चीत करेंगे बड़ी बात है बहुत बड़ा खुलासा है और यह क्या सबी नहीं किया है तो मेरा सभी साथियों से एक नम्मर निमेद रहें कि आप शेयर जरूर कीजिएगा और जो साथी जो देख रहे हैं जो साथी असंद के जो देख रहे हैं वो अपने ग्रूप्स में जाकर शेयर करें असंद में बहुत बड़ा जिहां बहुत बड़ा खुलासा हुआ है मोबा जो आपको आपका काम करेगा जो जिनता की मुश्किलों आसा माधान करेगा जो पक्सदार पार्टी है जो आज मुझूद पार्टी है उसके candidate जिहां कमलदीब सिंग लाड़ी उनके documents भी ये हैं हमारे पास उन्होंने जो the state election commission हर्याना निर्वाचन सदन उनको ये letter लिखा है और ये बताया है कि जो उनकी mark sheet है जो उनकी तस्वे की mark sheet है वो नकली है क्या ऐसा हो सकता है या ऐसा हुआ है क्या आपके साथ धोका हुआ है या फिर नगरपाली का chairman के किलाफ बड़या सडेंतर रचा गया है इनके पीछे कौन है कौन वेक्ति है ये जो mark sheet आप देख रहे है उत्तर परदेश आप सीधा रखीगा उत्तर परदेश राज्यमुक्त व मार्क शीट भी है उनकी जिसमें उन्होंने अपना जो रोलंबर है पासिंग का इयर है और इसके इलावे मैं को गरता हूंगा कि यह आटियाई यह आटियाई प्रिंसपाल सिंग तमेंदर सिंग आटियाई लगाई है उसके सारे डोकुमेंट्स हुए स्थीस कटारिया के ड डोकुमेंट्स सत्यापित है या नहीं और यह ओन राइन रिकार उत्तर प्रदेश राज्यामुक्त विधाल लेगा क्या यह डिगरिया नकली है क्या यह डिगरिया असली है इनको कौन बताएगा इनको बताएंगे खुद सतीस कटारिया उनसे बात्सीत करेंगे और उनसे यह सच है तो जंता से रुबरू हम कर वाएंगे जंतासे बाइट करांगे थोड़ा सा स्यक्रीमपर करेंगा उपर केिरिजा कटा हुए तो उनकहां हैं करते हैं सबसे पहले जो खुलासा जो मोबाइल के मात्यम से लोगों के बीच जो चल रहा है वो क्या है वो किस परकार से जो लोगों की क्या भावनाओं के साथ ठेस पुचाई जा रही है उपर एक नमबर से लाइव तस्वीरों को शेर करें बने रहें असन धल्चल हर्याना के साथ और से सीधा लाइव होंगे उनसे काफी लंबी लिस्ट है काफी लंबी लिस्ट है इसमें और भी कैंडिट्स है उनसे भी बात करेंगे कि यह है क्या यह सत्य है क्या यह असत्य है क्या लोगों के साथ खिलवाड हुआ है क्या जो सोचल मीडिया में या फिर लोगों के मोबाइल में जो चीजें चल रही है वो गलत है या वो ठीक है तो फोन मिलाया है लेकिन फोन को अभी नहीं पिक किया जा रहा है तो लाइब दस्विरों को शेयर करें और दुबारा फिर नेक्स्ट केंड़े कि शपत समारो हुआ नहीं और उससे पढ़े पहले बड़ा खुलासा होता है कि किस परकार से इतना बड़ा एक जो डोकुमेंट्स जो फिल्ड में आ जाते हैं जो आटे के मतम से मांगे जाते हैं ओनलाइन है वो लोगों के मोबाइल की डिस्पले पर जो है चल रहे हैं तो अभी हमारे साथ जोडेंगे नहीं जुडते तो अलग बात है कमल देप सिंग लाड़ी जो कि भाजपा के सेकंड नमबर पर रहने वाले थे जोनों ने निर्वाचन आयोक को जो है यहां एक शिकायत दी है तो अभी यह देखते हैं कि क्या रहता है बने रहें चुडे रहे क्या सच है क्या जूट है वो भी नहीं उठाते हैं किस परकार से जिहां है यह कौन है आट 2000-ude तो क्या इस रही जासे बात्षीत करेंगे सर नमस्कार लूसकर सर जी को सब्सक्राइब पूछना चाहते हैं आप लोगों के साथ लाइव है कि जिस परकार से आपने निरवाचन आयोग को शिकायद की है तो क्या उस शिकायद में कोई दम है अभी मैं भी फोन कर कुछ नहीं बता सकता आप यह तो चाते हैं कि इस बात का जो निच्वड़ो नय है क्या सकते हैं क्या सकते हैं यह तो आप चाहते हैं यह कुछ गलत है यह तो गलत है यह ते हमारे साथ कमल देप सेंग लाड़ी और भया के देखो यह ते आप हमारे साथ कमल देप सेंग लाड़ी बाजबा के दिवतिये नंबर पर रहने वाले कैंडिडेट थे जिनसे बाद सीत हुई कि फोन पर हम कुछ एक्स्टा बात नहीं करेंगे लेकिन जब उनके द्वारा शिकायत यहां दी जाती है शिकायत में कितना दम है वो जो में रहें असन दल्चल हर्याणे के साथ बहुत बड़ा यह मैटर है मैं एक बार जड़ा चेक करूं लैप्टोप पर लाइव चल रहा है या नहीं और आपकी आवाज हमारे साथ पूरी ठीक है वो क्या नहीं वह आप जरूर बताइएगा लेकिन आज सोसल मीडिया पर इतना बड़ा एक मैटर जो चल रहा है उसकी जो पूल है वो हम खोलेंगे कि अभी चूड़ेंगे अभी नेस्ट केंडियट से में बात करेंगे जो केंडियट में मिदान में थे दोड में थे वो क्या है और क्या कहना चाहते है उनका क्या कहना है रोकी मट्व रोकी मट्व जो तृत्य स्थान पर थे जो कांगरेस के और कियोर से समर्थक प्रतियासी थे समसियर सब्सक्राइब और हम दिए गया था तो उंचे बात्सीत करेंगे फोन उठता है यह दी बात्सीत होती है बने रहें जोड़े रहें तस्वीरों का ज्यादा ज्यादा शेयर करें किया सच्छ है क्या जूट है फो जो है अभी दूद्गा दूद्गा पानी का बानी हो जाएग सबत समारो हुआ भी नहीं उससे पहले बड़ी तस्वीरें सामने आती है, यह डोकुमेंट्स, यह आर्टियाई, रोकी मट्टू से बात करेंगे, लाइव है रोकी मट्टू? हाई हूं है यह मुलिए है तत्पी लाइब है आपके साहथ आुट है आपकी आवाज जनता के बीच है और आज attempt जो ही चला हूओा है लोगों के बीच में असन्द के चैर्मेन को लेकर के विसक वहा है वह फरजी है क्या कहना चाहेंगे क्या क्या है इसके अंदर क्या आप लोगों ने कुछ इसके बारे में जाजपताल की है या आपको भी कुछ पता नहीं अभी तक रोकी मत्व आप यह चाते हैं कि जो सचाई सामने आए पुरकी मतो दो चीज हुई है या तो लोगों के साथ दोका हुआ है बहुत बड़ा दोका हुआ है या फिर सथापक्स के जो लोग है जिनों ने अपनानेंड की है या फिर बहुत बड़ा करना जे सावध्य साहे कि लेक उसको फसाने की लेकिन सचाही सामने आए या आप चाहते है कि अगर बाद को डिपिंग कर रहे हैं कि अगर नहें को कोई सब्सक्राइब बत्यासे से आमारी सुवे भी बात हुई थी दो तिन पहले बात हुई थी परतियासी अभी डिस्पले पर नहीं आना चाहरे हैं आज फिर बात हुई है हमने उनको बार बार कहा है कि मार्केट में जो बाते चल रही है आप सामने आए जन्ता के आप सब्सक्राइब कर देंगे बिल्कुल अभी आपके बाद हमें पंडित जेले राम शर्मा पूरो एमले सीपेस को लाइन पर लेंगे बहुत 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 दन्यवाद रोकी मट्टू बहुत बहुत धन्याज समय देने के लिए इसके बाद सीधा जुड़ेंगे पंडित जेले राम शर्मा जिनके जो समर्थक उमिद्वार थे सतीस कटारिया तो दोस्तो एक बहुत बड़ा पर्शन इस समाज के आगे लोगों के आगे आता है कि क्या सच्चाई है लोग जानना चाहते हैं उमिद्वार को भी हमने फोन किया है जो जीते हैं उन से ये कहा था कि आप विनमर निवेदर हैं कि आप जनता के सामने आए और इस बात का स्पस्ट्री करन दें कि क्या सच है क्या जूट है तो अभी पंडित जिले राम शर्मा पूरव MLA CPS उन से बातचीत करेंगे बने रहें जुड़े रहें इन तस्वीरों को आप ज्यादा से ज्यादा शियर भी करें कौन बजी है बातचीत होती है तो आपसे बातचीत करवाएंगे उससे पहले आप तस्वीरों को शियर जूरू करें और यह लैप शॉप अब भी बात करेंगे गुर्बकसी सिंग लाड़ी जो की काभी बजी उससे दोक्राइब भी स्वीजाब आप तो आप अभी बात करेंगे बड़ा पद है उनके पास भाजपा में तो दोस्तों शेर जुरूर कीजिएगा एक बड़ा मैटर कंटीनू जुड़े रहिएगा दुरूबक्सी सिंगलाडी बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत आपका जुड़ने के लिए लाइव है हमारे जब लाइव है एक मैसेज चला हुआ है बाजार में कि जो कैंडिडेट जीते हैं स्थीज कटारिया उनकी डिगरियों को लेकर के उनकी जो डिगरिया है जस् परकार से जाच होनी चाहिए और क्या निस्पक्स जाच होनी चाहिए क्या सच है क्या जूट है या फिर एक वेक्ति के खिलाव किसी परकार का कोई सडें तर रचा जा रहे है क्या कहेंगे गुरूबक्सी सिंग लड़ी मेरा तो कहना दिलबाग जी सिर्फ यही है कि अगर ये जो भी मामला है इसका दूद का दूद और पानी का पानी होना चाहिए क्योंकि अगर असंद की जनता ने गोट डाल के चेर्मेन बनाया है अगर उसके डिगरी सही है तो वो पांच साल रहना चाहिए जे बिलकुल अगर उसके डिगरी में फाल्ट है उसने दोखादड़ी से चनाव लड़ा है तो फिर उसके खिलाफ कारवई होनी चाहिए लाड़ी साब आपके जो कैंडिडेट थे उनके दोड़ा भी निर्वाच नाय को लिखा गया है और र्टि भी बहुत ज्यादा लगी है तो जब इतनी अर्टि लगती है कुछ नकुछ तो जो सबूत है वो लोगों के पास होंगे डोकुमेंट्स तो हमारे पास भी जो है आचुके हैं अगर किसी को शक हुआ है मैंने भी देखा है जो सर्टिपेट यूपी बोर्ड का बढ़ा हुआ है और 2018 का है जी और मुझे लगता है कि स्टेश्क टारिया इतने नोजवान नहीं है कि 2018 में उन्होंने दस्वी करी होगी या वारवी करी होगी जो की सर्टिपेट है अगर उसमें वो पढ़ाई सही में की हुई है तो फिर तो वो नहीं ही खत्रेवाली बात नहीं है उनको रहना चेहिए और चेरमैं रहने चेहिए रहिए पांच साल के लिए चोड़े गए जे जे अगर कोई फरल्जी वड़ा किया है तो एक मंतरी बीओं दिल्ली सरकार का का उंस काम नहीं बता सकता मुझे बुल बहाद गया नहीं कुई शाद तोमर था जिए उसको जब जब उसके कॉलेज में ये लिजा के पुछा गया कि आप कौन से कमरे पे पढ़ते थे आपका कौन सा आपकी लैब कहां थी आपने एकजाम कहां पे दिया अगर जोट निकलता है तो फिर देखो उन पर कारवी होनी चाहिए फोर्ट वल्टी का मामला है बेश को उन्होंने जूट बोला है जे बोट खर्चावी कारवी बनती है और एक सच्चा-सुचा इंसान जो है वो शेर का नित्रतव करने वाड़ा होना चाहिए फ्रोडी नहीं होना चाहिए अगर वह वास्तों में करती है कि लोग चाते हैं कि जो सचाई है वो सामने आए मैं एक बार स्तीश कटारिया जी को लाइन पर लेना चाहिए यह उन से बातसीत होती है स्तीश कटारिया जो कि चेर्मेंड पद के उमिद्वार थे और बड़े अच्छे वोटों से वो जीते हैं कि लाइए तस्वीरों को शेयर करें बने रहें बहुत बड़ा मसला है मार्केट में बहुत बड़ी आवाज है क्या सच है क्या जूट है और यह जो डोकुमेंट्स है क्या दर्शाते हैं आट यां लगी है निरवाचिन आयोग को लिखा गया है कि इस समय आप असनल चल पर लाइव है आजी आपकी आवाज जो है सभी दर्शकों को जो सुनाई दे रही है जी सर जी सर आपसे पर्शन है कि मार्केट में आपकी बाई तोड़ा ठीक करोना कट लिए तस्वीर क्या फाइदा फिर आपकी डिगिरियों को लेकर के मार्केट मे में एक मैसेज है कि आपकी डिगिरियां जो है वो फर्जी है तो जनता उसका जवाब जाना चाहती है प्लीज बताएं स्टीज कटारिया देखिए सर मेरी जो डिगिरिया है ओरिजिनल है आप लोग चेक कर सकते हैं चेक करवा सकते हैं कहीं भी जी तो जैसे साइड नंबर सब्सक्राइब के कैंडिडेट थे कमल दिफ सिंग लाड़ी उन्होंने निरवाज नायुक को लिखा है कि इसके ओपर जो है अभी स्ट्रेक कर देना चाहिए किसी परकार की कोई आगे कारवाई नहीं हो चाहिए और आटिय भी है मेरे आतमे आटिय लगी है ऐसा क्यों देखे शोट में हो सबस्ला है कि आपको ऐसा लगता है कि आपके साथ को बड़ा फ्रोड किया जा रहा है यापको चंगुल में कोजिश की जा रही है ऐसा लगता है कुछ और यह आप किसी भी स्थान पर जाकर कहीं भी जो है चेक कर वाज़ते हैं स्थीश कटारिया जी हमारे साथ जुढ़ने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद कि यह थे हमारे साथ चेर्मेन केंड़ेट स्थीश कटारिया पंडित जीले राम शर्मा को मैं एक पर फिर ज सब्सक्राइब करेंगे अब ही बात करेंगे गुरुपक्सी सिंगे मारे बात चीत हो चुकिया है विदाक समसेर सिंग गोगी शुराणवे 167 एक्सोषाट भाई तस्वीरों को शेर जरू करें बड़ी खबर है क्या जनता के साथ धोका हुआ है या फिर एक कैंडिडेट के खिलाफ बड़ा सिगंतर रचाया जा रहा है कि वो कैंडिडेट जो जनता ने चुना है विदाक समसेर सिंग गोगी को हमने फोन मिलाया है उनसे बात्सित करेंगे मोके के राजा है और उनसे भी जाननेंगे कि क्या ये गलत है या फिर ये ठीक है आप शेर अपना जुरू करें और ग्रूप में जा करके विदाक जी नमस्कार राम राम विदाक जी दिलपाग बोल रहा है जी जी कल आओंगा विदाक जी आपी लाइन पर हमारे साथ लाइव लाइव लाइन पर आपकी अवाज उनता को शुनाई दे रही है मार्केट में जो चेर्मेन पद के उमीदवार थे जो चूने गए थे असंद में उनके खिलाब जो है एक मैसेज मार्केट में चल रहा है कि उनकी डिगिरिया फरजी है बीजेपी के जो केंडेट है कमल दीप सिंग लड़ी उन्होंने भी निर्वाच नायों को लिखा है आ ऐसा है तो यह फोन कट गया दुबारा फिर जो है बात्चीत होगी कि रेंज की वज़े से कि देखे सभी की अलग अलग पर्ति की रहा हुती है हमारे साथ है संजेर जिंगोगी असंद के विदायक जी तो मैं गता हूं जचाई आएगी तभी पदा चलेगा जी विदायक जी यह तो जो रटर्नी का फीसर है हमारे अश्डियम साहब है जी विदायक जी उनको इसकी जी आच करवानी चाहिए जी विदायक जी खाफी दिनों से लाज चल रही है तो कंड़िएट को भी सामने आकरके जो है लोगों को बताना चाहिए ज़ी यवाटो मैंने सुनी है लेकिन अब आ बिना जानकरी के कि बहल जान रखाना तो ठीग नहीं है जी तो सरकार की जिम् सब्सक्राइब जी बिल्कुल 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 जी जटाइब नुमेंदा इजर इतना बहीमान आए कि अधिली 30 पेड ले रहा है तो फिर तो लोग तंतरी खत्रे में पहले जी क्योंकि विदायक जी मान लीजिए या तो जन्ता के साथ बहुत बड़ा दोखा हुआ है बिल्कुल या फिर उसके खिलाब जो है कोई बड़ा से इंतर रचा जा रहा है चलो कल आता हूं मैं फिर पता करते हैं क्या है जी विदायक जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए पंडेची ले राम सर्मा का फोन जो है स्विच ओफ है और भी कैंडिट हमारे साथ है उनसे भी बात्चीत जो हमें करेंगे सोनिया बहुत से जो बात्चीत करेंगे एडवोकेट भी है और क्या क्योंकि एक कैंडिडेट भी नहीं है सोनिया बहुत तस्वीरों को शेर कीजिएगा बैठे रहिएगा बहुत बड़ा मसला है बहुत बड़ी आवाज है कि हुआ क्या है असन गेंदर दो दिन नहीं होते दो दिन नहीं होते जब वो जीज जाते हैं उन्हें खिलाफ पोस्टे डाली जाती है सोनिया बहुत सोनिय हमारे साथ हमारे दर्शकों के साथ जो चेर्मैन चुने गए हैं क्या कहेंगे उनके खिलाब पाते चल रही है मार्केट में कि उनकी डिगिरिया नकली है आपकी क्या पर्तिकिरिया है उसके अंदर सोनिया बहुत लगा रखे काफी सारे कैंडिडेट बहुत लोगों ने अटिया लगा हुए है जो साइकिन नंबर पर कैंडिडेट थे कामल देप सिंग लाड़ी उन्होंने निर्वाच नायुक को भी लिखा है तो क्या सोचते है क्या इसके अंदर कुछ गलत है बहुत बड़ा पावाल है स जाना थी है पता लगना थी असली है नकली है सोन्या बड़ा यूपी में अगर वो पढ़ने गए है तो अपनी अटेंडन्स शो कर दे वहां का सेंटर कोड़ आवाँ पेपर दिये वो शो कर दे और जो वहां पर जो प्रिजेंट था और जो टीचर था जो स्कूल का नाम थ जाना था जो स्कूल कर दे जो नंबर वो शो कर दे जो नोगों ने वोट दिया है लोगों ने चुना है अगर गलहत है अगर गलत नहीं है तो पांट साल अपनी केर्मेंशिप करे कौन हटा रहे है अगर गलत है तो फिर कारवाई होनी चाहिए सोन्याबाद बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ उड़ने के लिए थांक यू तो मिस्टर थांक यू आम आदमी पार्टी की केंडिट थी सोन्या बहुत एडवोकेट भी है और भाई अभी हम जोड़ेंगे राजीव बाल में की और किस परकार से हम देखते हैं एक मेंट तस्वीरों को शेर जरूर कीजिएगा और किस परकार से क्या जनता के साथ एक फ्रोड हुआ है या एक चेर्मैन के खिलाफ बड़ा शडेंतर रचा जा रहा है सत्ता पक्स के दवारा यह तस्वीर लाइव है आपके टीवी स्क्रीन पर भी कुछी देर में चलेंगी राजी आप असंद के असंद अलचल के दर्शकों के साथ लाइव है इस मेरा सभी संद वाचिकों नमस्कार मैं यह जाना चाहता हूं कि जो मैसेज और आपका भी चेश नमस्कार जो आपने इतना बड़ा मुद्दा तो सार्क उठाया है जो मार्केट मैसेज में चल रहा है आप क् तो से यह जा रहा है तो कोई बड़ा सेजें तरह जा रहा है जी जी या फिर बहुत बड़ा फ्रोड हुआ है असन की जंता के साथ जी जी दिलबाग जी मैं काना ताहूंगा जो मारक सीट में देखी आठीय के ताहर जो मांगी गई है जी वह एक्षुल इलाबाद सेंटर से है जो इलाबाद कोई मेरे साफ से कोई बोड निया क्यों जो ने रिकोर्ड में चेक कर आया हूं जी जी तो बड़की देखो जो जी तो यही ते हमारे साथ जी तो यह थे हमारे साथ कित हुई है अभी हम जोड़ेंगे रुख जावाई रुख जाओ अभी हमां जोड़ेंगे सलिंदर सिंग को कि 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 सलिंदर सिंग आजात के इंडेट थे उनसे विवासित करें कृपिया कुछ समय पश्चात प्रयास करी तर नंबर यू हाव डाल्ट इसकारण प्रकार से और एक मिनट बस अपना कटम होने वाड़ा है कटम होने वाड़ा है अभी लोगों के साथ बस लास्ट फोन है रोकी मट्टू से आपकी बात चुथी राजी बालमी की से आपकी बात हुथी है सब्सेंटर सिंग जी से रेंटर से और राम राम सब्सेंटर सिंग जी राम राम लाइवाप हमारे साथ असंदल चल के साथ आप कि उनकी जो डिग्रिया है वो फर्जी है जी सरा में तीन चाह दिन से बात है कि उनकी आठवी कलास में फैल होगे जी और तीन ताली चाली साल उनकी उमर होगी है अब दोचा अठारा में बैक डेट में क्या जूर्च पड़की है जो तस वी उपंचर ने बनुए है यह को जो जो पर घचे है जो फरोड हो घृए जंता के साथ जंता के साथ विश्वास गए या फिर जदो प्रओय है या तो बहुत बड़ा फ्रोड हूआ है जन्ता विज्वास गात हुआ है ये यह भी घृए से और चेर्मेन के खिलाफ एक बड़ा सदेंतर रचा जा रहा है सत्ता पक्सने भी जो है निर्वाचा नो आयो को लिखा गया है काफी आट याई लगी है आप क्या कहना चाहेंगे तो यह उपन यूपी से करवाई जो भी निर्वाचने लोग के अंदर भी नहीं आता को बोर्ड जो निर्वाचने लोगी जो उपन डिगरी पास कर तो आपको लगता है कि यह जो डिगरीया है वो फूरड है कोई निए फूर्ड फूर्ड तो वो साबिद करेंगा ना कहां कहां किया कभ किया कभ आप जापते रहे हो का फ्लेट सुटाइब कर लगाई यह जो बंदा बताई है वो ड़ड़ पताई इसके दिए कभ गया यह से ने कभ किए अधू यह थे हमारे साथ स्टीज कटारिया से मारी वाजी कमल दिप सिंग लाड़ी से रोकी मट्टू से सलिंडर से राजी उसे सोनिया बोच से पंडित जिले राम शर्मा जिनके समर्थक उमीदवार थे जिनके समर्थक उमीदवार थे स्टीज कटारिया उनसे बात्चीत करेंगे तो क्या जनता देख रही है सुन रही है उनका जो है नंबर है वो स्विच ओफ है तो यह जो डिगरिया है जिहां जो यह डिगरिया है उत्तर परदेश की है आर्टियाई है जो आर्टियाई लगाई गई है प्रिंस पाल जी के दवारा और जो स्टेट इलेक्शन कमिंशन जो मैं बताने चाहूंगा आपको कि इसके अंदर जो अप्लिकेंट्स है कमल दीप सिंग लाड़ी सुनोफ सिरी सर्वन कुमार वार्ड नमर बारा यह कहते हैं कि इन दिगरियों की जो है इस दस्वें की मारकशीट की जो जाच होनी चाहिए क्या गलत है क्या ठीक है क्या जन्ता के साथ बहुत बड़ा फ्रोड हुआ है क्या जन्ता के साथ विस्वास घाट हुआ है या फिर बहुत बड़ा सेडंटर जो है चेर्में के आपर जैह रियाड़ा